ओम शांति ओम शांति। आज बाबा कह रहे हैं, मीठे बच्चे, सभी को यह खुशखबरी सुनाओ कि अब फिर से विश्व में शांति रही है, बाप आए हैं एक आदि सनातन देवी देवता धर्म स्थापन करने के लिए। प्रश्न है, तुम बच्चों को बार बार याद में रहने का इशारा क्यों दिया जाता है? उत्तर है, क्योंकि एवर हेल्दी सदा पावन बनने के लिए ही याद करना है। यहीं से हम हेल्दी और वे भरपूर ज्ञान से युक्त और योग से अपने आप को हेल्दी बनाने का पुरुषार्थ कर सकते हैं। वो याद से ही संभव है। इसीलिए जब भी टाइम मिले याद में रहो, सवेरे सवेरे ही स्नान कर लो और उसके बाद एकांत में बैठकर चक्र लगाओ, के पास जाओ, सूक्ष्म वतन में परम धाम में जाकर बैठ जाओ। यहाँ तो कमाई ही कमाई है। इस समय संगम युग में जितनी भी कमाई करना चाहो कर सकते हो याद से, क्योंकि तुम्हें विश्व का मालिक बनना है, मन जाओगे। ओम शांति। मीठे बच्चे जानते हैं इस समय सभी विश्व में शांति चाहते हैं या वह सुनते रहते हैं कि विश्व में शांति कैसे होगी, परंतु विश्व में शांति कब थी ये तो फिर कोई जानता ही नहीं। अब चाहते हैं या कोई नहीं जानते। तुम जानते हो, तुम बच्चे जानते हो विश्व में शांति थी, लेकिन जब इन लक्ष्मी नारायण का राज्य था, अभी भी लक्ष्मी नारायण के मंदिर क्यों बनाते रहते? इसी कारण तुम कोई को भी ये सब बातें समझा सकते हो। विश्व में शांति पाँच हजार वर्ष पहले थी, अभी फिर से स्थापन हो रही है। कौन बच्चे स्थापन करता है यह मनुष्य नहीं जानता। तुम बच्चों को बाप ने समझाया है, तुम किसी को भी समझा सकते हो, तुम लिख सकते हो, परंतु अभी तक कोई को हिम्मत ही नहीं जो लिख कर ये समझाए। अखबारों में भी आवाज सुनते हैं ना, सब कहते हैं विश्व में शांति हो, लड़ाई आदि होगी तो मनुष्य विश्व में शांति के लिए यज्ञ रचेंगे। कौन सा यज्ञ? रुद्र हैं। अभी बच्चे जानते इस समय बाप जिसको रुद्र शिव भी कहा जाता, उसने ज्ञान यज्ञ रचा है। जब लोग स्थूल ब्राह्मण यज्ञ रचते हैं तो वो उसे रुद्र यज्ञ कहा जाता है। परमात्मा यज्ञ रचता है तो उसे रुद्र ज्ञान यज्ञ कहा जाता है। विश्व में शांति अब स्थापन हो रही है। सतयुग नई दुनिया में जहाँ शांति थी, जरूर राज्य करने वाले भी वैसा ही बन रहे बन रहे हैं। निराकारी दुनिया के लिए तो ये सब बातें नहीं कहेंगे कि विश्व में शांति, वहाँ तो शांति ही होती है। विश्व मनुष्यों की बनती है। निराकारी दुनिया को आ, विश्व नहीं कहेंगे, वहाँ आत्माएं शांति धाम है। बाबा बार बार समझाते हैं, फिर भी कोई भूल जाता है। कोई कोई की बुद्धि में है कि वह समझा सकते हैं विश्व में शांति कैसे थी, अब फिर से कैसे स्थापित, बहुत सहज है। भारत में जब आदि सनातन देवी देवता धर्म का राज्य था, एक धर्म था, एक का राज्य था, विश्व में शांति उस समय थी। यह बड़ी सहज समझाने की लिखने की बातें हैं। बड़े बड़े मंदिरों को भी तुम लिख सकते हो। विश्व में शांति आज से पाँच हजार साल वर्ष पहले थी, जब इनका राज्य था, जिनके तुम अभी मंदिर बना रहे हो।
भारत में ही इन्हों का राज्य था और कोई धर्म नहीं था जो कि विरोध कर सके। यह तो सहज है और सयानपन भी है कि बातें बहुत समझने की बातें हैं। ड्रामा अनुसार आगे चलकर सब समझ जाएँगे। तुम ये खुशखबरी सबको सुना सकते हो, छपा भी सकते हो ब्यूटीफुल कार्ड पर। विश्व में शांति आज से पाँच हज़ार वर्ष पहले थी, जब नई दुनिया नया भारत था, लक्ष्मी नारायण का राज्य था। अब फिर से विश्व में शांति स्थापन हो रही है। ये बातें सिमरन करने से तुम बच्चों को बड़ी खुशी होनी चाहिए। तुम जानते हो बाप को याद करने से हम विश्व के मालिक बनने वाले सारा मदार तुम बच्चों के पुरुषार्थ पर है। जितना हम पुरुषार्थ करेंगे, अपनी आत्मा को श्रीमत प्रमाण चलाएँगे, उतना हम विश्व के मालिक बनेंगे। बाबा ने समझा, जो भी टाइम मिले बाबा को याद करो, सवेरे स्नान करके एकांत में चक्र लगाओ, बैठ जाओ, सूक्ष्म तन जाओ, परम धाम जाओ, यहाँ तो कमाई ही कमाई है। अब विश्व में शांतापन हो रही है, ये सब याद करने की बातें बच्चों को बड़ी खुशी होनी चाहिए। तुम जानते हो बाप को याद करने से ही हम विश्व के मालिक बनने वाले हैं। सारा मदार तुम के पुरुषार्थ पर। बाबा ने समझाया, जो भी टाइम मिले बाबा की याद में रहो, सवेरे ही स्नान करके बैठ जाओ, एवर हेल्दी, सदा पावन बनने के लिए ये याद बहुत जरूरी है। यहाँ भल साधु संन्यासी पवित्र रहे हैं तो भी बीमार जरूर पड़ते हैं, क्योंकि ये दुनिया ही रोगी दुनिया है, वह निरोगी दुनिया है। यह भी तुम जानते हो बच्चों में कितना किसी को क्या पता कि स्वर्ग में निरोगी होते हैं। स्वर्ग किसको कहा जाता है ये किसी को पता ही नहीं। अभी तुम जानते हो, बाबा कहते हैं कि कोई भी मिले तुम उसको समझा सकते हो, कोई राजा रानी अपने को भी नहीं कहला सकता। अब राजा रानी की तो बात ही नहीं है। बोलो तुम अभी राजा रानी हो नहीं, यह बुद्धि से निकालना पड़े। महाराजा महारानी श्री लक्ष्मी नारायण की राजधानी तो अभी स्थापन हो रही है, तो जरूर यहाँ कोई भी राजा रानी नहीं होने चाहिए। हम राजा रानी है ये भी भूल जाओ, ऑर्डिनरी मनुष्यों के समान साधारण रूप से चलो। इन्हों के पास भी पैसा सोना आदि रहता है ना। जिसमें बाबा ये मुरली चलाया था उस समय राजा रानी थे, तो उन लोगों को बाबा संदेश दे रहा था कि तुम रोते हुए भी भूल जाओ, क्योंकि तुम साधारण में चले जाओगे। अभी कायदे पास हो रहे हैं, सब ले लेंगे, फिर कॉमन मनुष्यों के मुआफिक हो जाएँगे। यह भी युक्तियां रची जा रही है, गायन भी है ना। किसी की दबी रहेगी धूल में, किसी का बाढ़ बहा कर ले जाएगा, किसी की राजा खाए। अब डॉट डॉट डॉट। अब राजा की कोई खाते नहीं, राजा कोई की खाते नहीं, क्योंकि राजाएं तो है ही नहीं, प्रजा का प्रजा खा जाएगी।
आजकल का राज्य बड़ा वंडरफुल है, जो बिल्कुल राजाओं का नाम निकल जाता है तो फिर राजधानी स्थापन होती है। अभी तुम जानते हो हम वहाँ जा रहे हैं जहाँ विश्व में शांति होती है, सुखधाम सतो प्रधान दुनिया होती है। हम वहाँ जाने के लिए भी तैयारी कर रहे हैं। बच्चियां भपके से बैठकर समझे, बाहर का सिर्फ आर्टिफिशियल भपका नहीं चाहिए। आजकल तो आर्टिफिशियल भी बहुत निकल गए हैं सामान। यहाँ तो पक्के ब्रह्मा कुमार कुमारियां चाहिए, पक्के कच्चे नहीं, जो पूरा निश्चय बुद्धि होकर चलने वाले बच्चे चाहिए। तुम ब्राह्मण ब्रह्मा बाप के साथ विश्व में शांति की स्थापना का कार्य कर रही हो। ऐसी शांत स्थापन करने वाले बच्चे बहुत शांत चित होकर रहते हैं, बहुत मीठा बोलते हैं, क्योंकि जानते हैं कि हम ही वो निमित्त बने हैं विश्व में शांति स्थापन करने के लिए। तो पहले हमारे में शांति होनी चाहिए ना। बातचीत भी बहुत धीरे धीरे, बहुत रॉयल्टी से करनी चाहिए। तुम बिल्कुल गुप्त रूप से कार्य कर रही हो, तुम्हारी बुद्धि में अविनाशी ज्ञान रत्नों का खजाना भरा होना चाहिए। बाप के तुम वारिस बच्चे हो ना, जितना बाप के पास खजाना है उसका पूरा पूरा अधिकारी बनना है। सारी मलकियत आपकी है, परंतु वह हिम्मत ही नहीं जो बच्चे पूरा ले सकते हैं। लेने वाले ऊंचा पद पा सकते हैं। कोई को समझाने का शौक होता है, हम भारत को फिर स्वर्ग बनाना है। स्वधंधा आदि करते साथ में यह भी सेवा करो। इसीलिए बाबा जल्दी जल्दी करते, लेकिन फिर भी ड्रामा अनुसार ही तो होता है। कितना भी हम दिन को काम जल्दी कर ले, लेकिन रात भी तो टाइम पे होगा, रात के बाद दिन भी टाइम पे होगा। इसलिए बाबा कहता है ड्रामा तो ड्रामा है ना, वो अपने टाइम पे चल रहा है। लेकिन फिर भी बच्चों को पुरुषार्थ करा कर दूसरों को भी आगे बढ़ाने का काम करना चाहिए। बच्चों को निश्चय है कि अभी बाकी समय बचा है, यह हमारा अंतिम जन्म है, फिर हम स्वर्ग में चले जाएंगे। यह दुख धाम है, फिर सुख धाम हो जाएगा। बनने में टाइम लगता है ना, इसलिए खुद को पुरुषार्थी बनाकर चलाओ। यह विनाश छोटा थोड़ा ही है, पूरे विश्व का बस करना है। जैसे नया घर बनता है तो फिर नए घर की याद आती है, वह है हद की बातें, उसमें कोई संबंध आदि थोड़े ही बदल जाते हैं। यह तो पुरानी दुनिया ही बदल जाती है, इसलिए यहाँ सब कुछ बदल जाता है। फिर जो अच्छी रीति पढ़ेंगे वह रजाई कुल में आएंगे, नहीं तो प्रजा में बच्चों को बड़ी खुशी होनी चाहिए। बाबा ने समझाया है ना कि पचास साठ जन्म तुम सुख पाते हो, द्वापर में भी तुम्हारे पास धन की कमी नहीं रहती है। आठ जन्म, द्वापर बारह जन्म, सतयुग में आठ जन्म, त्रेता में बारह जन्म और द्वापर में बीस जन्म, यानी कि चालीस इकतालीस जन्म हो गया। एक जन्म ये इकतालीस जन्म। उसके बाद भी बाबा कह रहा है कि पचास साठ जन्म, यानी कि कलयुग में भी आधा से अधिक हम लोग सुख में रहेंगे। राजाएं जब आपस में लड़ते हैं, दुख तो बाद में होगा। राजाएं जब आपस में लड़ते हैं, फूट पड़ती तब दुख शुरू होता है। पहले तो अनाज आदि भी बहुत सस्ता होगा।
अकाल आदि भी बाद में पड़ने लगता है। तुम्हारे पास बहुत धन रहता है, सतो प्रधान से तमो प्रधान में बहुत धीरे धीरे आती हो। तो तुम बच्चों को बहुत खुशी होनी चाहिए कि एक जन्म का पुरुषार्थ हमें जन्म जन्मांतर के लिए सुखी बना रहा है। खुद को खुशी नहीं होगी, शांति नहीं होगी तो विश्व में शांति क्या स्थापन करोगे? बहुतों की बुद्धि में अशांति रहती है, बाप आते ही हैं शांति का वरदान देने। <clears throat> कहते हैं मुझे याद करो, तमो प्रधान बनने के कारण जो आत्मा शांत हो पड़ी है वह याद से सतो प्रधान शांत बन जाएगी, परंतु बच्चों से याद करने की मेहनत पहुंचती ही नहीं। याद में न रहने के कारण फिर माया का तूफान बहुत आने लगता है। याद में रहकर पूरा पावन नहीं बनोगे तो सजा तो मिलेगी ना, पद भी भ्रष्ट हो जाएगा। ऐसे नहीं समझाना चाहिए कि स्वर्ग में तो जाएंगे ही ना, ऐसे नहीं सोचना चाहिए कि जब ज्ञान ले लिए तो स्वर्ग में जाएंगे। अरे मार खाया, इतना सहन किया और थोड़े एक दो जन्म के लिए सुख पा लिया, ये कोई अच्छी बात है क्या? मनुष्य ऊंचा पद पाने के लिए कितना पुरुषार्थ करते हैं, ऐसे नहीं कि जो मिला सो अच्छा है। ऐसा कोई नहीं होगा जो पुरुषार्थ नहीं करेगा। भीख मांगने वाले फकीर लोग भी अपने पास पैसा जमा करते ताकि सुख मिले। पैसे से ही तो सुख मिलता है ना। पैसे के भी सभी भूखे होते हैं, पैसे से हर बात का सुख मिलता है। तुम बच्चे जानते हो हम बाबा से अथाह धन लेते हैं, पुरुषार्थ कम करेंगे तो धन भी तो कम मिल जाएगा। बाप को धन देते हैं, कहते हैं धन है तो अभी जाकर चक्र लगाओ। उस समय साकारी बाबा बोलते थे कि अगर धन है तो जाओ अमेरिका में सेवा करो। तुम जितना बाप को याद करोगे, सेवा करोगे, उतना सुख मिलेगा। बाप हर बात में पुरुषार्थ कराते रहते हैं, ऊंचा बनाना है ना। समझते हैं बच्चे नाम बाला करेंगे हमारे कुल का। तुम बच्चों को भी ईश्वरीय कुल का नाम बाला करना, बाप का नाम बाला करना। यह सत बाप टीचर सतगुरु ठहरा। ऊंचे से ऊंचा बाप, ऊंचे से ऊंचा सतगुरु भी है ना। यह भी समझाया है कि गुरु एक ही होता है, दूसरा कोई नहीं हो सकता है। सर्व का सदगति दाता एक तुम जानते हो। अभी तुम पारस बुद्धि बन रहे हो। पारस बुद्धि बाबा कहता पारस बुद्धि यानी कि पा पा लिया, भगवान को पा लिया, से सारे संबंधों का रस पा लिया, ये बुद्धि में रखनी चाहिए। इसी को कहा जाता है पारस बुद्धि, यानी कि भगवान से हर संबंधों का रस पाना। पारस बुद्धि के पारस नाथ राजा रानी बन जाते हो। कितनी सहज बातें है ना। इसलिए सारा रिश्ता भी परमात्मा से निभाना, ताकि जन्म जन्मांतर के लिए हर रिश्ते से मुझे प्यार मिले। अभी बाबा से प्यार लेना है। बा भारत गोल्डन एज था, विश्व में शांति कैसे थी यह तुम लक्ष्मी नारायण के चित्र पर समझा सकते हो। हैविन में शांति होगी, अभी तो हेल है, नर्क है, इसमें अशांति है। हैविन में यह लक्ष्मी नारायण रहते हैं ना। कृष्ण को लॉर्ड कृष्णा भी कहते हैं, कृष्ण भगवान भी कहते हैं। अब लॉर्ड तो बहुत हो गए, अब जिसके पास बहुत सारी जमीन जास्ती होती है ना, उनको भी लैंड लैंड लॉर्ड कहते हैं। कृष्ण पूरा विश्व का प्रिंस बना, जिससे, जिसमें विश्व में शांति भी थी। यह किसी को पता नहीं कि लक्ष्मी नारायण राधे कृष्ण राधे कृष्ण ही लक्ष्मी नारायण बनते हैं। तुम्हारे लिए लोग कितनी बातें बनाते हैं, हंगामा मचा देते हैं, कहते हैं क्या कि ये लोग तो भाई बहन बना देते हैं। समझाया जाता है प्रजापिता ब्रह्मा के मुख वंशावली ब्राह्मण है तो हम भाई बहन ही ठहरे। ब्राह्मण देवी देवताएं नमः, ब्राह्मण भी उनको नमस्ते करते हैं, क्योंकि सच में हम बच्चे भाई बहन हैं। पवित्र रहते हैं तो पवित्र की क्यों नहीं इज्जत करेंगे। कन्या पवित्र है तो उनके पांव पड़ते हैं ना। साल में दो बार कन्याओं की पूजा की जाती है। बाहर का वेजिटर आएगा वो भी कन्या को नमन करता है। इस समय कन्या का इतना मान क्यों होता है? क्योंकि तुम अभी ब्रह्मा कुमार कुमारियां बन रही हो। मेजोरिटी कन्याओं की है, दिखाते हैं ना, आठ कन्या और एक पुरुष को दिखाते, एक बच्चे को दिखाती है। शिव शक्ति से पांडव सेना गाई हुई, इसमें मेल भी है मेजोरिटी, लेकिन माताओं की है, इसीलिए गाया जाता है। तो जो अच्छी रीति पढ़ते वो ऊंचा बनते हैं। अभी तुम सारे वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी जान गए हो, चक्र पर समझाना बहुत सहज है। भारत पारसपुरी था, अभी पत्थर भी बन गया है, तो अभी सब पत्थर नाथ ठहरे ना। तुम बच्चे अभी इस चौरासी के चक्र को जानते हो, अभी घर जाना है, घर तो बाप को याद करना है, घर भी याद करना है, बाप को याद करना है, जिससे पाप भी कट जाए। परंतु बच्चों से याद की मेहनत पहुंचती ही नहीं, क्योंकि अलबेलेपन में याद करते हैं ना, सवेरे उठती ही नहीं। अगर उठते हैं तो मजा नहीं आता, नींद आने लगती है, तो फिर सो जाते हैं, हॉपलेस हो जाते हैं, निश्चय हिल जाता है। बाबा कहते बच्चे ये युद्ध का मैदान है, माया युद्ध कर रही है, इसमें हॉपलेस मत बनो, हमेशा निश्चय बुद्धि होकर बैठ जाओ। याद के बल से माया पे तुम्हें जीत भी पानी, इसमें मेहनत करते रहो। बहुत अच्छे अच्छे बच्चे जो यथार्थ रीति याद नहीं करते हैं, चार्ट रखने से घाटे पाए फायदे का पता पड़ जाएगा। जितना हम चार्ट रखेंगे हमें पता चलेगा कि हम किससे कम हैं, क्या में ज्यादा हैं। कहती हैं चार्ट ने मेरी तो अवस्था को कमाल कर दिया। ऐसे बिरला ही कोई चार्ट रखता है, ये तो बड़ी मेहनत करनी है। बहुत सेंटर में झूठे भी आकर बैठ जाते हैं, विकर्म विनाश कर विकर्म करते थे, कहते हम तो बहुत अच्छा करते हैं। ये बाप के डायरेक्शन पर अमल नहीं करने से बहुत नुकसान अपना ही कर देते हैं। बच्चों को पता थोड़ा ही पड़ता है यहाँ कौन कह रहा है, निराकार कहता है वह साकार कह रहा है। बच्चों को तो बार बार समझाया जाता है, हमेशा समझो का डायरेक्शन मिल रहा है तो तुम्हारी बुद्धि वहाँ लगी रहनी चाहिए। आजकल सगाई होती है तो चित्र दिखाते हैं ना, अखबार में भी डालते हैं, तो इनके लिए ऐसे ऐसे घर चाहिए। दुनिया का क्या हाल हो गया है, क्या होना है।
तुम बच्चे जानते हो अनेक प्रकार की मतें अभी मिल रही हैं। तुम ब्राह्मणों को तो एक ही मत पर चलना, ईश्वरीय मत पर, श्रेष्ठ मत पर, विश्व में शांति स्थापन करने की मत है श्रेष्ठ मत। तुम श्रीमत से विश्व में शांति स्थापन कर रहे हो तो बच्चों को शांति में रहना चाहिए। जो करेगा सो पाएगा, ये सोच कर चलना है, नहीं तो बहुत घाटा पड़ जाएगा, जन्म जन्मांतर का घाटा पड़ जाएगा। बच्चों को कहते अपना घाटा फायदा देख कर अपने आप को देखो, चार्ट देखो, हमने किसको दुख तो नहीं दिया। बाप कहते तुम्हारा यह समय एक एक सेकंड मोस्ट वैल्यूबल है। मोजरा खाना माना तुक्कड़ खाकर ये वह क्या बड़ी बड़ी बात है। बाबा कहता है कि बार बार किसी से हार नहीं खाना, हार खा फिर आगे बढ़ना, ये कोई बड़ी बात नहीं है। हमेशा हमेशा अपने आप को निश्चय बुद्धि होकर चलाओ। तुम जो बहुत धनवान बनना चाहते हो, पहले पहले जो पूज्य है उनको ही पुजारी बनना होता है। इतना धन होगा जो सोमनाथ का मंदिर बना सको, तब तो पूजा करें, यह भी हिसाब रखना है। बच्चों को फिर समझाते हैं, चार्ट रखो, बहुत फायदा तुम्हें होगा, नोट करना चाहिए, सब पैगाम देते जाओ, चुप करके नहीं बैठो। ये साकार मुरली है ना, इसलिए बाबा कहता है चुप होकर नहीं बैठो। लेकिन अभी वो समय आ गया जब हमें साइलेंस में बैठकर ही पुरुषार्थ करना, जितना हो सके हमें साइलेंस का अभ्यास करना। ट्रेन, बाबा कहता है ट्रेन में भी लिटरेचर दे दो, बोलो यह करोड़ों की मलकायन का भारत में जब राज्य था विश्व में शांति थी, अब बाद बाप फिर से वराधापन करने आया है। तुम बाप को याद करो, तुम्हारे भी विकर्म विनाश हो जाएंगे और विश्व में शांति भी हो जाएगी। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की ओर से रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। मुख्य सारे हम विश्व में शांति स्थापन करने के निमित्त बने हैं। हम ब्राह्मण हैं, हमें बहुत बहुत शांतित होकर रहना है। बातचीत बहुत आहिस्ते धीरे धीरे से करनी है, रॉयल्टी से करनी है। हमारी बातों में रॉयल वो निश्चय बुद्धि होनी चाहिए। अलबेलेपन को छोड़कर याद की पूरी पूरी मेहनत करनी है। कभी भी होपलेस नहीं होना है कि हम हम करेंगे कि नहीं, हम कर पाएंगे या नहीं। नहीं करना ही बाबा के बच्चे जी दृष्टि पड़ी वो नहीं करेंगे तो कौन करेगा। वरदान है विकारों रूपी सांपों को सैया बनाने वाले विष्णु के समान सदा विजयी निश्चिंत भवा। कहा जाता है ना कि विका पांच मुंह वाले सांप के ऊपर सैया बनाकर विष्णु चार चार भुजाधारी विष्णु लेटे हुए हैं और आंख बंद करके चिंतन कर रहे हैं और सामने में पांव दबाती हुई है लक्ष्मी। इसका मतलब है कि हम सांपों को यानी कि विकारी दुनिया में रहते हुए विकारों को बस में खुश रहें और बाबा के ज्ञान का चिंतन करें। और उसके बाद प्रकृति भी हमारे पैर दबाएगी। चार हाथ होने का मतलब है हम लक्ष्मी नारायण गृहस्थ व्यवहार में रहते भी हम खुश रहेंगे।
वरदान है। वरदान को अपने अंदर धारण करना, जो विष्णु की शेष सैया दिखाते हुआ आप विजयी बच्चों के सहज योगी जीवन का यादगार है। सहज योग द्वारा विकारों रूपी सांप भी अधीन हो जाने चाहिए। जो बच्चे विकारों रूपी सांपों पर विजय प्राप्त कर उन्हें आराम की सैया बना देते हैं, वो सदा विष्णु के समान हर्षित रहते हैं, निश्चिंत रहते हैं। तो सदा यह चित्र अपने सामने देखो कि विकारों के अधीन किया हुआ है, मैं अधिकारी आत्मा हूँ। आत्मा सदा आराम की स्थिति में निश्चिंत है। ऊपर रहकर क्या करना है, देखना है विश्व में क्या हो रहा है, कितनी हलचल है, और हम बच्चे बाबा की गोद में कितने निश्चिंत हैं। प्रकृति भी हमारी सेवा कर रही है। स्लोगन है, बालक और मालिकपन के बैलेंस से प्लान को प्रैक्टिकल में लाओ। क्या सोचना है कि बाबा की मलकियत के हम मालिक हैं और यहाँ पर हम बालक बनकर हर एक पुरुषार्थ को करते हुए चले, प्रैक्टिकल में उसको धारण करते चले। अच्छा, ओम शांति।